भगवान श्री राम की तपो भूमी चित्रकूट में हिंदू महाकुम्भ की आयोजन में बोलते हुए संग प्रमुख मुहन भागवत ने सनातन धर्म को छोड़ कर गए लोगों से वापस आने की अपील की। उन्होंने कहा कि डर अधिक दिन तक धर्म से बंदगर नहीं रह सकता है। उन्होंने हिंदू समाज के लोगों से भी आवहान किया है कि अपने एहंकार को छोड़ कर लोगों को जोड़ने के लिए काम करें। इस अफसर पर लोगों को संकल्प दिलाया गया कि वो भगवान श रहा है कि जातियों के कारण हिंदु समाज बटा हुआ है और इसकी खाई को भरना आवश्यक है मैं अपने पवित्र हिंदु धर्म हिंदु संस्कृति एवं हिंदु समाज के सवरक्षन सम्रक्षन सम्वर्धन सम्वर्धन एवं सुरक्षा के लिए आजीवन कार्य करूँगा जो भाई धर्म चोड़कर चले गए उनकी भी धर्वापसी के लिए उनकी भी धर्वापसी के लिए कार्य करूँगा एवं उन्हें परिवार का हिस्सा बनाऊंगा मैं मैं जाती वर्ग भाषा पंख के वह बावों से उपर उठकर अपने हिंदू समाज को अपने हिंदू समाज को समरस सशक्त और अभेद्य बनाने के लिए पूरी शक्ती से कार्य करूँगा लोगों ने संग के इस प्रयास का समर्थन किया है कि समाज को जातियता ने काफी नुकसान पहुचाया है ये प्रयास हिंदू समाज को एक जुट रखने में काम्याब होगा भारतिय संस्कृति, राष्ट्रियता, राष्ट्रवाद और सनातन धर्म हिंदूत्वों को बचाय रखने के लिए भारत में जातियों का तूटना अवश्यक है Bureau Report, DD News, Lucknow